वेल गाइच, आज हम इस वीडियो में सिखेंगे एक नाउन क्या-क्या फंक्शन कर सकता है जैसे हमने एक सेंटेंस बोला है रोहन टीचेस हर तो यहाँ पर जो रोहन बन रहा है वो सेंटेंस में सब्जेक्ट बनने का काम कर रहा है यदि हम इसी sentence को बोले He teaches English Rohan तो यहाँ पर जो Rohan बन रहा है वो sentence में object बनने का काम कर रहा है तो हम इस sentence समझ सकते हैं एक जो noun रहता है वो किसी भी sentence में subject या object बन सकता है